कुर्ता पहना है लड़का।
दिखाओ तो।
हेलो फ्रेंड्स, जय संतोषी माता। कैसे हैं आप सभी लोग? वेलकम है आपको Kiran Vishwakarma real life channel में। और आज मैंने लोहे की कढ़ाई में सब्जी बनाई है, बना रही हूँ और बहुत ही टेस्टी बनती है। और हमेशा मेरी लोहे की कढ़ाई में ही मैं खाना बनाने की मतलब सब्जी बनाती हूँ। और आज मैं बनाने वाली हूँ दूध, मेरा जो मतलब दूध आया था वो फट गया था, तो उसका मैं सब्जी बनाने वाली हूँ। और यहाँ पे मैंने लोहे की कढ़ाई में सरसों का तेल, और सरसों का तेल का पहचान देखिए किस तरह होती है। जो असली तेल होता है सरसों का तेल, तो वो झाग छोड़ता है। देखिए किस तरीके से ये झाग छोड़ता है, तो ये असली तेल होता है। तो यही पहचान होता है सरसों का तेल का असली पहचान। और यहाँ पे मैंने जो गोभी थी तो वो मैंने उसे भून लिया है, हल्के आ, मतलब ज़्यादा उसे ब्राउन नहीं किया है, हल्के हल्के भुना है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज डाल दिया है और इसको हम भून लेंगे और बहुत ही टेस्टी बनती है। सरसों का तेल तो मतलब सब्जी होती ही बहुत टेस्ट है। और लोहे की कढ़ाई में बनती है ना, वाह क्या मस्त सब्जी बनती है एक। और लोहे की कढ़ाई हमेशा यूज किया करें, और क्योंकि इसमें आयरन होता है। और यहाँ पे मैंने लहसुन और जो अदरक का पेस्ट है वो भी डाल दिया है और टमाटर डाल दिया है और इसको हम अच्छे से हम भूनेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से भुन चुका है। इसमें हम मसाले डाल देंगे, हल्दी, मिर्चा, धनिया और पाउडर, बस यही डालेंगे और नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो लोहे की कढ़ाई में जब मतलब खाना जो है शरीर को मिल आयरन मिलता है और लंबे समय तक सेहतमंद रहते हैं इंसान। तो लोहे की कढ़ाई अब तो बहुत लोग कम कर दिए हैं बनाना, नहीं तो लोहे की कढ़ाई में तो हर घर में होती थी, क्योंकि उसे साफ़ करने का जो मतलब जो साफ़ के मतलब करने में दिक्कत होती है ना, इसी वजह से लोग लोहे की कढ़ाई नहीं जो है हमारी कुछ बहनें नहीं इस्तेमाल करती हैं। अब तो नॉन स्टिक वगैरह हैं, ये सब या इस्तेमाल करते हैं, मगर इससे कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। तो जैसे हम हमारे ना पुराने ज़माने में लोग मिट्टी और लोहे के जो बर्तन होते थे ना, उन्हें ही इस्तेमाल करते थे। और पता है इसके कितने मतलब शरीर को बहुत सारे फ़ायदे मतलब मिलते हैं लोहे की कढ़ाई में, ठीक है। लोहे की कढ़ाई और बर्तनों में खाना पकाने से ना बहुत ही, और क्योंकि अब तो बहुत ही कम चलन हो गया है कि मतलब मतलब लोहे की कढ़ाई में लोग बनाते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे गोभी डाल दिया है, मटर डाल दिया है और खूब अच्छे से हम भून लेंगे इसको। कम से कम नहीं दस मिनट हम भूनते हैं खूब, मतलब इस जो इसकी महक आ, आ जाती है और खुशबू अच्छे से छोड़ छोड़ देती है ना। तो ये देखिए दूध मेरा फट गया था और फिर इसके बाद उसका जो दूध है, जो पानी था वो निकाल दिया था, उसका हमने उसको भी यूज़ किया है, उसका हमने फेंका नहीं, मैं फेंकती नहीं हूँ। और उसका पानी है उसको भी यूज़ कर लेती हूँ। ये देखिए, और इसे पनीर जम नहीं पाया था क्योंकि मैंने जैसे ही फटा था इसके बाद मैंने ऐसे ही निकाल के सब्ज़ी बना ली है।
और पता नहीं क्यों फट गया इसे, मतलब कभी जल्दी फटता नहीं है, पता नहीं। और तो यहाँ पे हमने कर दिया है मिक्स। वास्तव में इतनी अच्छी से सब्ज़ी बनी थी और बहुत ही टेस्टी बनी थी, बहुत ही स्वादिष्ट बनी थी। तो लोहे की कढ़ाई में आप ज़रूर बनाइए और आयरन की कमी ना होने दीजिए, ठीक है। मैं तो अपने बच्चों को लोहे की कढ़ाई में ही शुरू से बनाई और बहुत कोशिश करती हूँ एक नॉन स्टिक की कढ़ाई ले लूँ या फिर मतलब बहुत मार्केट तक जाती हूँ फिर नहीं लाती हूँ, सोचती हूँ यार लोहे की कढ़ाई में ही फ़ायदा है। तो इधर मेरे बच्चे आ गए थे और मैं दिखाती हूँ कितना मतलब मेरा छोटा वाला बेटा मेरा ही सूट पहन के और किस तरीके से ये सूट लेने गए थे, मतलब जो लाए थे वो सिलवाने के लिए। और देखना सच में बहुत शैतान है ये देखिए, और इसकी मस्ती देखना <laughs> और इसके पापा भी हंस रहे थे और ये तुरंत ही निकाल के पहन के दिखाएगा आपको।
क्या पहना है लड़का?
दिखा तो, दिखा दिखा।
एक बाँ पकड़ एक बाँ पकड़। ले पकड़ ले।
देखो मेरा सूट पहने।
लहू के छूने से तन से मन तन जर गया। ए!
छोड़ दो, हो गया।
मज़ा आएगा मज़ा आएगा।
तो देखा कि मेरा सूट पहने और कैसे मस्ती कर रहा है, इतना मतलब हंसाता है बहुत ज़्यादा है। सच में बच्चों की इस तरीके से थोड़ी सी हरकतें होना होता है ना तो बहुत खुशी होती है। और यही है, ज़्यादातर हंसाता रहता है, नहीं तो सारे अपने काम पे। और यही एक है जो घर में है, नौटंकी मचाता रहता है और बस नौटंकी करता रहता है, ऐसे ही खेल करता रहता है ताकि हम लोग हंसें। तो ऐसे बच्चे बहुत कम होते हैं जो अपनी मम्मी पापा को हंसाते हैं या उनको, और आगे कैसे निकलेंगे कुछ पता नहीं है वो। और यहाँ पे हम बर्तन धुल लेते हैं, साथ ही साथ उधर सब्जी और चावल बन रहा है और इधर हम बर्तन भी धुल के रख लेते हैं। तो तो आयरन की जो मतलब सॉरी क्या कह रहे थे भूल गए हैं। तो लोहे की कढ़ाई ना आप प्लीज़ ज़रूर लाइए और लोहे की कढ़ाई में हम हम बनाएंगे तो आगे मेरे बच्चे भी सीखेंगे ना। तो मेरे बच्चे खुद ही लोहे की कढ़ाई की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और वो कहते भी नहीं, कहते हैं कि जब भी बनाती हूँ तो यही कहते हैं मम्मी लोहे की कढ़ाई में बनाना। और सब्ज़ी मेरी ज़्यादातर पनीर की सब्ज़ी है और ये सब है लोहे की कढ़ाई है। मैं कभी-कभी आपको भगोने में बनाकर दिखा देती हूँ, नहीं तो ज़्यादातर हमारे यहाँ लोहे की कढ़ाई में ही हर सब्ज़ी मेरे यहाँ लोहे की कढ़ाई में ही बनाई जाती है। और उधर मेरा बर्तन धुल गया है और इधर मैं आटा गूँथ लेती हूँ। और ये है चावल और आटा, मतलब गेहूं का मतलब रोटी सेकेंगे मिलाकर मिक्स करके। और ये देखिए जो इसका जो हम पानी दिखा रहे हैं तो ये जो दूध फट गया था उसी का पानी है। ये बहुत ही सच में बहुत अच्छी रोटी बनी थी और खाने में भी बहुत उसका टेस्ट अच्छा था और रोटी भी बहुत मुलायम बनी थी, क्योंकि चावल की ए, मतलब आटा है और थोड़ा सा गेहूं का आटा है। तो चावल मतलब बच्चों ने कहा कि मम्मी चावल की रोटी सेको तो थोड़ा सा आटा मिला देते हैं गेहूं का, ताकि अच्छे से रोटी सेट हो जाता है, बन भी जाता है। आपको हम सब्जी दिखाते हैं, ये देखिए बहुत अच्छी बनती है। और लोहे देखने में भले आपको देखने में अच्छी नहीं लगती है लोहे की कढ़ाई में सब्जी, पर बनती तो मस्त है और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनी थी और खाने में बहुत स्वाद अच्छा आया था। तो आप लोग ना प्लीज़ लोहे की कढ़ाई में खाइए, बनाइए। और जो भी नया आता है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल है उसको दबा दीजिए प्लीज़। और सभी लोग हमारी वीडियो को वॉच करें।